September we met. I could tell.
Hello beautiful people, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? TAROT LOVERS111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइज। गाइज आज कलेक्टिव रीडिंग लेकर आई हूँ और 24 आवर्स की रीडिंग लेकर आई हूँ मैं गाइज। और आज देखेंगे आपकी एनर्जीज के अगले आने वाले 24 आवर्स के अंदर में आपको क्या उम्मीद करना चाहिए, what to expect in next 24 hours. समझ रहे हैं गाइज कि 24 आवर्स के अंदर में आपकी लाइफ में क्या-क्या होने वाला है, क्या-क्या उम्मीद आप कर सकते हो, कौन सी चीज़ आपकी तरफ आ रही है, आपको क्या मिलने वाला है। अ, अगर आप किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, ज़्यादातर हम जो है लव रीडिंग ही करते हैं, तो अगर नेक्स्ट 24 आवर्स में आप किसी के मैसेज का, कॉल का या किसी से मिलने का इंतज़ार या फिर प्रपोजल, मैरिज प्रपोजल है ना, या फिर लव प्रपोजल, इन सारी चीज़ों का इंतज़ार कर रहे हो या फिर कहीं से जो है ऑफर्स का इंतज़ार कर रहे हो, तो देखते हैं गाइस कि आपको जो है नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में क्या उम्मीद करना चाहिए, what to expect. तो general reading और कलेक्टिव रीडिंग कर रही हूँ मैं गाइस, तो हो जाइए पॉजिटिव एनर्जी में सभी लोग, सभी जितने भी हमारे फैमिली मेम्बर्स हैं, हो जाइए बिल्कुल पॉजिटिव एनर्जी में, अच्छा अच्छा सोचिए गाइस, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपके लिए मैं ऑरेकल से मैसेज निकालूंगी, 24 आवर्स आपकी एनर्जी कैसी रहने वाली है देखते हैं गाइस। ये पास्ट, प्रेजेंट या फ्यूचर में कुछ भी निकल कर आ सकता है गाइस, ठीक है। वाह, रिसेप्टिविटी की एनर्जी पहली जो है निकल कर आई है आपकी, the fool, <laughs> oh my god, letting go, aloneness. एक और निकालेंगे गाइस आपकी एनर्जी, देखते हैं एक और निकाल कर क्या है, ट्रांसफॉर्मेशन, गुड, ये हुई ना बात। तो गाइस नेक्स्ट 24 आवर्स में आपको क्या उम्मीद करना चाहिए, कौन सा उम्मीद रखना चाहिए, क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। इससे पहले आपको आपके बारे में बताते हैं कि आपकी ज़िंदगी अभी कैसी चल रही है, आपका कल कैसा था, आज कैसा है और आने वाले कल में क्या होने वाला है, ठीक है। ये सारी चीज़ें इन कार्ड्स में ऑलरेडी निकल कर आ चुका है। तो चलिए अभी सबसे पहले आपकी ज़िंदगी, अ, का जो है प्रेजेंट हम कुछ आपको बताते हैं, ठीक है। 24 आवर्स के बारे में बाद में बात करेंगे, अभी कैसा चल रहा है आपकी ज़िंदगी, है ना।
किस चीज़ की उम्मीदें आप कर कर बैठे हो, ये सारी चीज़ें देखते हैं गाइस। तो नंबर नाइन यहाँ पर आया है अलोननेस का। ये पहली एनर्जी जो है अलोननेस, यानी कि आप अपने आप को ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अकेला महसूस करते हो। जी हाँ, तन्हाई है गाइस, तन्हाई, you know aloneness का मतलब क्या होता है कि पास में जितने भी लोग क्यों ना हो, है ना, साथ में जितने भी लोग क्यों ना हो, आप बहुत सारे लोगों के बीच में क्यों ना खड़े हो, फिर भी दिल का कोई कोना, दिमाग का कोई हिस्सा जो है आपको लगता है कि खाली है, वो भर नहीं पा रहा, वहाँ पर किसी की कमी आपको महसूस होती है, you know. तो अकेलापन बहुत ज़्यादा आपको तकलीफ दे रहा है। अकेलेपन में आपकी प्रेजेंट एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। यूनिवर्स ने ही आपको इस नज़र से देखा है guys that you are very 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 alone, empty, खालीपन है गाइस आपकी ज़िंदगी में, बिल्कुल अधूरापन है और जो है अकेले ही अपनी ज़िंदगी का सफ़र जो है तय कर रहे हो, किसी के साथ के बिना, किसी के सहारे के बिना, किसी के भरोसे के बिना। इसी तरीके से गाइस देखिए, अकेले आपकी ज़िंदगी की जो जर्नी है ना, जो सफ़र है ना, वो बहुत ही जो ज़्यादा जो है अकेला है, जहाँ पर कोई आपका साथ नहीं दे रहा। तो ये आपकी प्रेजेंट एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है गाइज। अब देखिए रिसेप्टिविटी का कार्ड आया है और ये रिसेप्टिविटी पास्ट और प्रेजेंट दोनों ही मैं इसका इसका मतलब आपको बताने वाली हूँ। पास्ट की एनर्जी में मैं अगर देखूँ तो ये बता रहा है कि आपने ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें पाई हैं, है ना। पाने का मतलब ये नहीं होता कि आपको धन दौलत मिल गया या प्यार मिल गया। आपने कुछ ना कुछ मतलब जो भी आपको किस्मत देता गया, चाहे वो दर्द हो, चाहे वो ठोकरें हो, चाहे वो प्यार का अनुभव हो, चाहे वो किसी का साथ हो, मतलब ज़िंदगी आपको जो जो देता गया आप उसे हमेशा रिसीव करते आए हो। आप आपने हमेशा उसे खुले दिल से you know आपने उसे लिया है। आप कभी प्रॉब्लम से भागे नहीं हो कि आपको ज़िंदगी में दर्द मिल गया और आप जो है कोई आप ऐसे इंसान नहीं हो गई जो दर्द को और तकलीफ़ों से भागते हो, you know आपने हर चीज़ में जो है संघर्ष किया है, हर चीज़ को हंसते मुस्कुराते हुए झेला है, झेला है। जी हाँ, रिसेप्टिविटी का मतलब क्या होता है कि कभी-कभी मन नहीं होता, कुछ चीज़ें करने का मन नहीं होता, किसी से मिलने का मन नहीं होता, किसी से प्यार करने का मन नहीं होता, किसी से बात करने का मन नहीं होता। कौन ऐसा इंसान है जिसे खुश होने का मन नहीं होता गाइस? पर आपने ना ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ें पा ली है, you know आपने बहुत सारी चीज़ें रिसीव कर ली है, चाहे वो दर्द हो, चाहे तकलीफ़ें हो, चाहे मायूसी हो, चाहे अकेलापन हो, आपने हंस खेल कर जो है हर चीज़ को अपनाया है। जी हाँ, अपनाने की एनर्जी होती है रिसेप्टिविटी। और ये रिसेप्टिविटी आने वाले फ्यूचर को भी दिखा रहा है कि आने वाले जो नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स है गाइस, इसमें जो है आपको कुछ ना कुछ फिर से मिलने वाला है। ठीक है, आप रिसीव करने के लिए तैयार हो जाओ, आप जो है उसे अपनाने के लिए तैयार हो जाओ। आपको खुद को रेडी करना है to receive something very good is coming in your life. एक बहुत बेहतरीन चीज़ जो है ऊपर वाला आपको नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर में दे रहा है। अब ये कौन सी चीज़ है ये मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगी, जब हम टैरोट से निकालेंगे तब क्लैरिटी हमको मिलेगी कि ट्वेंटी फोर आवर्स में आपको क्या रिसीव होने वाला है। अब देखिए गाइज, आपकी एनर्जी में फूल की एनर्जी निकल कर आई है, जो ये बताता है कि आपने ना ज़िंदगी में ना कभी जो है खुद के बारे में नहीं सोचा गाइज़। ये एक ऐसी एनर्जी है कि बिना सोचे समझे आ, कुछ भी कर गुजरना, बिना अपने बारे में सोचकर दूसरों की मदद करना या you know अपनी आंखों पर पट्टी बांध कर दूसरों पर भरोसा कर ला, कर लेना, तो ये आपकी एक बेवकूफ़ी वाली एनर्जी, जो एक मासूम एनर्जी तो है ही, साथ में ये एक रिस्क वाली एनर्जी है। यानी कि आपने अपनी ज़िंदगी को बहुत बार रिस्क में डाला है गाइज, बहुत बार मुसीबतों में आपने अपने आप को खुद फंसाया है, क्योंकि आप एक ऐसे इंसान हो जिसे जो ना पट्टी पढ़ाना बहुत आसान है। आपके मासूमियत को, है ना, आपके इस बिहेवियर को, आपके इस एक्शन को लोग जो है एडवांटेज लेते हैं, फ़ायदा लेते हैं, और आप ऐसे हो कि किसी के लिए कुछ भी कर गुजरने के लिए तैयार हो, खुद के बारे में नहीं सोचोगे। तो ये एनर्जी ये भी दिखाती है कि पास्ट में भी आपने कुछ ऐसी गलतियां की हैं गाइज। आपने या तो किसी पर बहुत ज़्यादा भरोसा कर लिया, या फिर किसी के लिए आपने बहुत बड़ा जोखिम जो है आपने मोल लिया है, किसी के लिए अपनी लाइफ कुर्बान आपने की है, बहुत सारा एक्शन आपने ऐसा लिया है जिसके वजह से वो एक्शन जो है जो आपने किया था ना किसी और के लिए, उस एक्शन की वजह से आज आप खाई में गिरे हो और जो लोग आपके साथ थे उनको बेनिफिट मिल गया है ना, उनको जो है फ़ायदा हो गया आपसे, पर आप जो है जाकर नीचे गिरे हो। तो ये एनर्जी आपको ऊपर वाले की जो है नज़र आती है, आप में ये चीज़ें नज़र आती है कि आप बिल्कुल कुछ भी करने से पहले एक बार भी नहीं सोचते हो गाइज। ये आपका अड़ियलपन है, ये आपका ज़िद है, या ये आपकी नासमझी है। तो आपको जो है थोड़ा सा इस एनर्जी से निकलना है, आपको जो है आप बहुत ज़्यादा ध्यान देना है गाइज, क्योंकि खुद को खाई में गिराकर और दूसरों दूसरे लोगों को ऊपर उठा कर गाइज उनका ही भला होगा। आप तो गिरोगे खाई में ही, आपको मिलना तो आखिर कुछ भी नहीं है। तो ऐसी एनर्जी से आपको निकलने के लिए यूनिवर्स कह रही है, ठीक है। अब यहाँ पर लेटिंग गो का कार्ड आया है। ये एनर्जी मुझे बता रही है, साफ साफ बता रही है कि कुछ चीज़ें हैं जिसे आपने जकड़ कर रखा है, जिसे आपने पकड़ कर रखा है, है ना, और आप जो है उससे उसे छोड़ नहीं पा रहे हो। कुछ तो है, चाहे वो रिलेशनशिप है, चाहे आपकी लाइफ की कुछ प्रॉब्लम्स है, पास्ट की कुछ मेमोरीज है, कुछ यादें हैं, किसी के साथ कोई खूबसूरत रिश्ता या फिर कोई बहुत ही धोखे वाला रिलेशनशिप क्यों ना हो, है ना। कुछ चीज़ें आप अपने आप से दूर नहीं कर पा रहे हो, आप अपने आप को उससे जुड़ा हुआ महसूस करते हो, अटैच्ड महसूस करते हो, और यूनिवर्स ने यहाँ पर आपसे एक गाइडेंस आपको दी है कि जिस चीज़ को आपने you know मुट्ठी में कसकर रखा हुआ है, जिसे आप छोड़ना नहीं चाह रहे, जिसे आप भूलना नहीं चाह रहे, जिसे आप अपने से दूर करना नहीं चाह रहे, आपको उसे दूर करना है। यानी कि जब तक आप let go किसी चीज़ को नहीं करोगे वो रिटर्न में नहीं आता। तो शायद यहाँ पर प्रॉब्लम भी यही हो रही है, है ना, कि आप जो है अपने आप को संभाल नहीं पा रहे हो, कुछ यादों से जो है आप अपने आप को हटा नहीं पा रहे हो, उन यादों से आप अपने आप को निकाल नहीं पा रहे हो, आप ट्रैप सिचुएशन में महसूस कर रहे हो, है ना। तो जब तक कोई चीज़ रिलीज नहीं करोगे तब तक वो चीज़ रिटर्न में नहीं आती है। तो आपने जो भी यहाँ पर पकड़ कर रखा है ना कस के, उसे आपको let go करना है, उसे आपको भूलना है गाइस, ठीक है। भूलना आसान नहीं होता है, पर भूलने की कोशिश आपको करनी है और भूलने का सबसे आसान तरीका ही यही होता है कि अपने आप को बिजी रखो, ऐसी ऐसी चीज़ों में बिजी रखो जहाँ पर आपका टाइम पास होता है, आपका मन बहलता है। ऐसी चीज़ों में अपने आप को इंगेज रखने की कोशिश करो ताकि ज़्यादा आपको उन चीज़ों की याद ना आए जिस जिसने आपके दिमाग पर बिल्कुल कब्जा करके रखा है और आप लेट गो नहीं कर पा रहे हो। तो ये उनका आदेश है गाइज, ऊपर वाले का ये आदेश है कि आपको इस एनर्जी से, इस एनर्जी को जो है अपने से दूर करना है, लेट गो करना है। मैग्नेट अगर आपको बनना है, अगर आपको चुंबक बनकर किसी को आकर्षित करना है तो सबसे पहले आपको खुद को ये बनाना होगा, ठीक है, उन्हें अपने से दूर भेजना होगा, so that they can attract back to you. वो आपकी एनर्जी से अट्रैक्ट होकर वापस आए। तो लेट गो कर देना है गाइस जो भी चीज़ आपको परेशान कर रही है, ठीक है। अब देखिए ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड आया है, ये एनर्जी बता रही है कि बहुत ज़्यादा आप में बदलाव आया है। हो सकता है कि फिजिकल चेंजेस आए हैं, मेंटल चेंजेस आपके अंदर आए हैं, आपके कैरेक्टर में चेंज आया है, आपके, आपके स्वभाव में चेंज आया है, आपके एटीट्यूड और नेचर में चेंज आया है। तो कुछ चीज़ें हैं जो आपकी ज़िंदगी से ख़त्म हुई है। ट्रांसफॉर्मेशन तब होता है, इंसान में बदलाव तब होता है जब वो कुछ चीज़ें या तो खो चुका होता है, है ना, या फिर जब जब हमें कुछ चीज़ें मिलती नहीं है ना गाइस, तो हम क्या होते हैं, हम अंदर दर्द फील करते हैं, पेन फील करते हैं, और वही दर्द और पेन जो है हमें आहिस्ता आहिस्ता बदलना हमें स्टार्ट कर देता है। यू नो, हम एक अच्छे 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 इंसान से जो है धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता कठोर बनते चले जाते हैं, है ना। हमें फिर जो है अपने अपना ही मतलब नहीं होता, हम सेल्फ लव करना भूल जाते हैं, है ना। तो इस तरीके का ट्रांसफॉर्मेशन आपकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ हुआ है और वो इसलिए हुआ है क्योंकि ज़िंदगी में आपने कुछ तो खोया है गाइज। ट्रांसफॉर्मेशन ये टैरोट में जब हम देखते हैं तो ये डेड वाले, डेथ का जो कार्ड होता है ना, वो वाले एनर्जी है, ठीक है। तो ये बता रहा है कि कुछ चीज़ें आप खो चुके हो जिसके वजह से आप में बहुत सारे फिजिकल मेंटल चेंजेस आए हैं, बदलाव आए हैं। आप जो है पहले की तरह इंसान अब नहीं हो। और इसी को मैं फ्यूचर में अगर लेकर चलूँ, क्योंकि ये फ्यूचर की एनर्जी है, तो फ्यूचर में ये बता रहा है कि ज़िंदगी में अभी आपने बहुत कुछ हासिल करना है, ठीक है। आपकी ज़िंदगी से जो चीज़ें गया है, है ना, जो जिस चीज़ का साथ आपने आपसे छूट गया है, सबसे पहले आप उसे लेट गो कर दो। उसके बाद देखिए यहाँ पर रीबर्थ होने वाला है, ट्रांसफॉर्मेशन बदलाव का कार्ड होता है, यानी कि बदलाव हर चीज़ में होने वाला है। आपके कर्मा में बदलाव होने वाला है, साइकिल में बदलाव होने वाला है, आपके लाइफ में बदलाव होने वाला है, पॉजिटिव चीज़ें अब जो है आपके लाइफ में आने वाली है, ठीक है। पर सबसे पहले उन यादों से, उन तकलीफ़ों से जो है आपको पहले अपने आप को निकालना है, उसके बाद में ही ये चीज़ें जो है अट्रैक्ट होकर खींचकर चुंबक की तरह जो है आपकी लाइफ में वापस आ रही है। पॉजिटिव चेंजेस आपकी ज़िंदगी में हो रहा है और रीबर्थ कुछ चीज़ों का हो रहा है। तो अब यहाँ पर रीबर्थ का कार्ड आ गया और यहाँ पर आ गया रिसेप्टिविटी का कार्ड, यानी कि कुछ चीज़ें हैं जो वक्त के साथ और समय के साथ जो है आपको मिलने वाली है, आप रिसीव करने वाले हो। ये है हमारा नेक्स्ट 24 आवर्स का वो एक्शन जो ऊपर वाला आपको देने वाला है, ठीक है। 24 आवर्स में बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर होती हुई नजर आई है, है ना। आपको क्या एक्सपेक्ट करना है 24 आवर्स में, तो आपको 24 आवर्स में सबसे पहले कुछ चीज़ों में बदलाव आपको मिलने वाला है और बहुत सारी चीज़ें ऐसी है, इस बदलाव के बाद बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी ज़िंदगी में वापस आपको मिल रही है और आपको जो है रिसीव करने के लिए तैयार होना है नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में। तो नंबर नाइन यहाँ पर एट और नंबर थर्टीन इंपॉर्टेंट आज एनर्जीज में निकल कर आया है गाइस। देख लेना जो मैंने ये बातें बताई है क्या ये सही है गाइस, क्या आप अभी इसी एनर्जी में हो कि कुछ चीज़ों को भूल नहीं पा रहे हो, आपने कुछ चीज़ों के को लेकर रिस्क लिया है पहले, आपने पास्ट में आपने कुछ चीज़ों के लिए ना अपनी ज़िंदगी को दाव पर लगा दिया कि जो होगा देखा जाएगा, मुझे ये करना है तो करना है, और मुझे लगता है कि ये रिस्क आपने किसी और के लिए लिया है गाइस। मतलब अपनी ही ज़िंदगी को दाव पर अगर कोई लगाता है, इसका मतलब है वो उस सिचुएशन से या तो बहुत प्यार करता है या वो उस इंसान को बहुत पसंद करता है जिसके लिए आपने अपनी ज़िंदगी को जो है इस खाई पर धकेला है गाइज। और इसके इतने सेक्रीफाइस करने के बावजूद भी आज आपकी ज़िंदगी में आपको लगता है कि सारी चीज़ें ख़त्म हो गई है और मेरी ज़िंदगी में कुछ अच्छा हो नहीं रहा, पर बहुत चीज़ें अच्छी जो है अब होने वाली है। एंजल्स जो है आपका सपोर्ट करने वाली है, कर्मा यहाँ पर कुछ लोगों के लिए काम करने वाला है नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर में, और रिसीव करने के लिए आपको होना है रेडी गाइज, ठीक है। चलिए अब देखते हैं टैरोट से आपके लिए क्या है गाइस। नेक्स्ट 24 आवर्स में आपको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। यहाँ से भी मैं पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर निकालने वाली हूँ गाइस। एक कार्ड रह गया था गाइस, मैंने उठा लिया है। Wow, what did I said, मैंने आपसे क्या कहा था कि रिसीव करने के लिए तैयार हो जाओ। जी हाँ, रिसीव करने के लिए तैयार हो जाओ। तो देखो यहाँ पर प्यार की एनर्जी, किंग ऑफ कप्स की एनर्जी आई है। तो क्या रिसीव करना है आपको गाइस? कलेक्टिव ने भी जो है जान डाल दी है। First card, wow, chariot, oh my god, chariot and king of cups. कोई तो है जो देख लो कॉम्बिनेशन। रुको पहले कार्ड्स निकाल लेने दो गाइस, मुझे एक्साइटमेंट में मेरे कार्ड्स निकलते नहीं है और जो है मैं पहले ही शुरू हो जाती हूँ।
वाह, नाइन ऑफ पेंटिकल्स। क्या रिसीव होने वाला है पाइल नंबर वन को? सॉरी, क्या रिसीव होने वाला है हमारे कलेक्टिव को? देखिए पाइल की रीडिंग करते करते मुंह से पाइल निकल गया। एनीवेज ये कलेक्टिव है गाइस, सॉरी। जस्टिस भी आया है गाइस, जस्टिस भी आया है। थ्री ऑफ सोर्ड्स, ओहो। पास्ट कैसा भी रहा है गाइस, प्रेजेंट कैसा भी रहा है, फ्यूचर तो धमाकेदार जबरदस्त। दो कार्ड्स गाइस, मुझे सिर्फ एक कार्ड चाहिए था, पर देखिए यहाँ पर दो कार्ड निकले हैं, सिक्स और फाइव की एनर्जी आई है, इसे लेते हैं हम गाइस, ठीक है। और बॉटम में देखिए guys, four of wand, success, victory, marriage, wow awesome. इस डेक से भी सिमिलरली इतने ही कार्ड्स निकालेंगे गाइस, ठीक है, छह कार्ड्स निकालेंगे। What to expect in the next 24 hours, आपको क्या मिलने वाला है ध्यान दीजिए। मैं आज आपके पार्टनर की 24 आवर्स की रीडिंग नहीं कर रही, मैं आपको 24 आवर्स में क्या-क्या हासिल होने वाला है, कौन सी चीज़ें हैं जो आपकी तरफ आने वाली है, ऊपर वाला आपको क्या भेज रहा है 24 घंटे के अंदर में, आप क्या उम्मीद कर सकते हो। जी हाँ, उम्मीद है गाइस, ठीक है, क्या उम्मीद कर सकते हो, देखते हैं क्या है। स्टार, वाव, द मून की एनर्जी, वाव, सन, मून और स्टार दोनों ही जो है <laughs> आज रीडिंग में साथ है। अगर सन भी आ जाता तो बल्ले बल्ले हो जाती है ना गाइस, सन नहीं आया। Six of cup, seven of swords, क्या बात है गाइस। कुछ लोगों के लिए तो इतिहास ही जो है यहाँ पर दोहराया जाएगा। पास्ट पर्सन की एनर्जी आ चुकी है रीडिंग में guys, wow. Six of wands और फोर ऑफ वैंड्स आया है। One more, last but not the least, five of cups और बॉटम में टू ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी यहाँ पर निकल कर आई है गाइस। तो चलिए साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। मेजर अरकाना से बहुत सारे कार्ड्स आए हैं गाइस, ठीक है। तो मेजर अरकाना से यहाँ पर आज एक्वेरियस की एनर्जी और पाइसेस की एनर्जी बहुत स्ट्रांग है, लिब्रा की एनर्जी स्ट्रांग है और कैंसर की एनर्जी स्ट्रांग है गाइस। इसके अलावा हमें नजर आ रहा है water sign Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, earth sign Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि, air sign Gemini, Libra, Aquarius, मिथुन, तुला, कुंभ राशि और फायर साइन भी है लियो, सैजिटेरियस, एरीज, सिंह, धनु और मेष राशि। गाइस रीडिंग स्टार्ट कर, करूं, एक छोटी सी बात आपको मैं बताना चाहूँगी, प्लीज़ ध्यान से सुनिए। मैं हर रोज़ रीडिंग पर यही बोल रही हूँ क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया गया है, बहुत ही ज़्यादा परेशान कर दिया गया है गाइस। देखिए ऐसे धोखेबाज लोगों से मैं मैं क्या एक्सपेक्ट करूँ, मैं क्या उम्मीद करूँ, है ना? जो खुद कुछ नहीं करते, खुद कुछ नहीं करते, दूसरों के बनाए बन, जो दूसरों की जो मेहनत होती है उस मेहनत पर जो है ये लोग राज करना चाहते हैं। आप समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहती हूँ? मैं उन धोखेबाज लोगों के बारे में बात कर रही हूँ जो मेरे नाम से फेक अकाउंट बनाकर हर कमेंट के नीचे, मैं हर कमेंट के नीचे अपना नंबर छोड़ रहे और इन लोगों को थोड़ा शर्म भी नहीं आता। अगर करना है गाइस तो खुद करो ना, अपने नाम पर जो है चैनल खोलो, अपने नाम पर जो है काम करो, अपने ना अपने नाम पर जो है आप सबका दिल जीते, है ना, तब जाकर तो है, तब जाकर ये कुछ अगर पैसा कमाते हैं तो ये इनके लिए अच्छा है। पर ये मेरा नाम इस्तेमाल करके देखिए आप लोगों से बेवजह पैसे ले रहे हैं। मैं बार बार रिपोर्ट कर रही हूँ इन इन आईडीज़ को, पर फिर से जो है दोबारा वो नया आईडी बनाकर सेम वही फ़ोटो सेम वही लोगो लगाकर जो है कमेंट कर रहे हैं और मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी हूँ गाइस। तो आपसे प्लीज़ रिक्वेस्ट है, ऐसा अगर आपको कमेंट नज़र आता है गाइज, है ना, प्लीज़ रिपोर्ट कर दीजिए। उसके यहाँ पर थ्री डॉट होता है, थ्री डॉट जिस कमेंट के बिल्कुल बगल में थ्री डॉट होता है वहाँ पर रिपोर्ट का ऑप्शन होता है, आप वहाँ पर रिपोर्ट कीजिए गाइज जितने बार भी आपको ऐसा कमेंट्स नज़र आता है। मैं नहीं चाहती कि मेरे नाम का इस्तेमाल करके आपको ये लोग लूटे गाइज, ठीक है। मैं खुद ऐसा नहीं करती, मैं खुद personal reading नहीं करती गाइज, प्लीज़ आप इस बात को थोड़ा सा समझिए। मैं बार बार हर वीडियो के नीचे रिक्वेस्ट कर रही हूँ इसलिए ताकि आपको कोई ना ठगे गाइज, आपको कोई बेवकूफ़ ना बनाए, ठीक है। तो प्लीज़ आप इस पर ध्यान दीजिए। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि what to expect in the next 24 hours. अगले 24 घंटे के अंदर में आपको क्या उम्मीद करना चाहिए कि आपको क्या हासिल हो सकता है। सबसे पहले मैं आपको बता दूंगा इस कि आप कैसे एनर्जी में रहने वाले हो, ठीक है। 24 आवर्स या फिर अभी जो प्रेजेंट सिचुएशन है आपकी एनर्जीज कैसी है। अभी आपकी एनर्जीज देखकर ऐसा लगता है कि धोखा ही धोखा, धोखा ही धोखा, प्यार में धोखा, रिश्ते में धोखा, अपनों अपनों से धोखा, ये ही धोखा जो है आपको मिला है गाइज। और इस धोखे की वजह से आप मुझे बहुत सुनसान, मतलब आपका जो मैंने ऑरेकल से जो कार्ड्स निकाले थे उसमें भी जो है आपकी एनर्जी अलोननेस की आई थी कि कहीं ना कहीं आप अपने आप को बहुत ज़्यादा अकेला महसूस करते हो, है ना, कि आपको नहीं कोई समझ रहा, आपको नहीं कोई प्यार कर रहा, आपको आप जो है अकेले पड़ गए हो ज़िंदगी में, है ना। और वही चीज़ें देखिए यहाँ पर थ्री ऑफ सोर्ड्स और फाइव ऑफ पेंटिकल्स, ये दोनों ही आपकी एनर्जी है जो बता रही है कि आपने ज़िंदगी में बहुत चीज़ें रिसीव की है। मैंने आपसे ये भी कहा था कि रिसीव किया है, चाहे वो दर्द रिसीव किया है, धोखा रिसीव किया है, कुछ तो आपने जो है चुपचाप सहा है, सहने की एनर्जी होती है रिसेप्टिविटी। तो यहाँ पर देखिए वही निकल कर आया है कि आपने ज़िंदगी में देखिए दूसरों के द्वारा ही आपके दिल में बहुत ज़्यादा तकलीफ आप महसूस करते हो। आपको लगता है कि आपके दिल को कोई नहीं समझ पाया, आपके आपके इनोसेंस को कोई नहीं समझ पाया, आपके मासूमियत को कोई नहीं समझ पाया, हर कोई जो है आपको धोखा देता है। और जब भी दिल पर तलवार लगने की एनर्जी होती है, ये साफ साफ जो है थाउजेंड नहीं टू थाउजेंड परसेंट ये बताती है कि ये चोट जो है प्यार के मामले में आपको लगी है, दिल के मामले में आपको लगी है। कोई तो है बहुत करीब, बहुत करीबी कोई है आपका जिसने आपको ये चोट दी है, ठीक है। अभी आपके प्रेजेंट सिचुएशन ऐसी नजर आ रही है। और फाइव ऑफ पेंटिकल्स ये बता रहा है कि फिर वही एनर्जी कि अकेला चलने पर मजबूर किया गया है। आपको लग रहा है कि आपकी ज़िंदगी में आपने जो है सबसे कीमती चीज़ को खो दिया है, आपसे कोई प्यार नहीं करता, आपको जो है बिल्कुल अकेला कर दिया गया है, तन्हा कर दिया गया है और आपका जो, आपको जो है प्यार करने वाला कोई नहीं है। तो इस तरीके से देखिए आपका दिल और आपकी ज़िंदगी, यहाँ पर मुझे कुछ भी सुकून नज़र नहीं आ रहा, समझ रहे हो, सुकून की बहुत कमी है। You lack peace of mind. आप, आपका दिमाग भी सुकून में नहीं है, आपकी धड़कनें भी सुकून में नहीं है, आपकी ज़िंदगी भी सुकून में नहीं है। बहुत बेचैनी आप महसूस कर रहे हो क्योंकि आपने कुछ चीज़ें अपनी ज़िंदगी से खो दिया है और ये जो है रिलेशनशिप को लेकर ही मुझे नज़र आती है। साथ ही साथ ये एनर्जी मुझे ये भी नज़र आ रही है गाइस कि आपको पैसे रुपये को लेकर भी बहुत तंगी है लाइफ में, ठीक है। आप खुद कुछ नहीं कर पा रहे हो जबकि आप में काबिलियत बहुत सारी चीज़ें करने की है, ठीक है। नाइन ऑफ पेंटिकल्स आया है जो ये बताता है कि आप स्वाभिमानी इंसान हो, किसी से जो है मुफ्त में कुछ चीज़ें लेना आपको पसंद नहीं है, है ना। आप जो है अपने, अपने सेल्फ रिस्पेक्ट पे रहते हो, किसी के सामने झुकना पसंद नहीं करते, चाहे आपके पास खाने को खाना क्यों ना हो। ये बस एग्जाम्पल दे रही हूँ गाइज, हाँ, खाने को खाना क्यों ना हो, जेब में पैसे क्यों ना हो, है ना, फिर भी जो है आप किसी से मांगना पसंद नहीं करते, भले ही आप जितने भी दर्द और तकलीफ में क्यों ना हो। तो इतना स्वाभिमानी आपको जो है ऊपर वाले ने बनाकर भेजा है। साथ ही साथ आप में वो सारे गुण हैं कि आप अपने आप को इस फाइव ऑफ पेंटिकल्स की, मतलब इस गरीबी या फिर इस प्रॉब्लम की एनर्जी से, you know, जहाँ पर आपको सक्सेस नहीं मिल रही, उससे जो है आप अपने आप को नाइन ऑफ पेंटिकल्स बना सकते हो, संपन्न खुद को बना सकते हो, क्योंकि आप में वो टैलेंट है, आप में वो क्रिएटिविटी है, है ना। आप जो है सिंगल ही सभी के लिए काफ़ी हो, आप किसी के मोहताज नहीं हो, पर कहीं ना कहीं आपके दिल के दर्द की वजह से मुझे लगता है कि आप कहीं पर भी लाइफ में अपने आप को सक्सेसफुल नहीं बना पा रहे हो, क्योंकि आप खुद नहीं जाना चाहते। आपको लगता है कि ये दिल पर लगा चोट तो बस सब कुछ खत्म हो गया, मैं अब सक्सेसफुल होकर क्या करूंगी, या फिर you know मैं पैसे रुपए ज़्यादा कमा कर क्या करूंगी। तो आप जो है जैसे स्थिति में अभी आप हो, आप, आपने उसे रिसीव कर लिया है, आपने उसे ही अपना मान लिया है कि चलो जो होगा वो देख, देखा जाएगा। तो कहीं ना कहीं हालात के सामने समझौता करता हुआ एक इंसान मुझे नजर आया है जो दिल के मामले में भी तड़प रहा है और जो फाइनेंसेस यानी कि पैसे रुपए या फिर सक्सेस के मामले में भी जो है नाकामयाब हो रहा है, ठीक है। तो आपकी प्रेजेंट एनर्जीज मैं यहाँ पर बता रही हूँ। अब देखिए फाइव ऑफ कप्स फिर से रिपीट होकर आया है यहाँ पर, five of pentacles, five of cups. अब ये एनर्जी भी बताता है कि आपकी निगाहें सिर्फ एक जगह पर है, आपकी निगाहें सिर्फ एक इंसान पर है, आपकी निगाहें सिर्फ प्यार पर है। इसके अलावा आपको ना कुछ दिखाई दे रहा है, ना कुछ सूझ रहा है, ना कुछ समझ में आ रहा है। तो प्यार को आपने अपनी ज़िंदगी से खो दिया है और ये प्यार आपसे किसी ने छीना है, किसी और ने आपसे ये प्यार छीना है जिसके बिना आप जो है अपने आप को जीता हुआ महसूस नहीं करते, आप अपने आप को अलाइव महसूस नहीं करते, आप अपने आप को खुश महसूस नहीं करते। हमेशा जो है ओवर थिंकिंग, ओवर थिंकिंग, दिन रात सोचते रहना, है ना, कि मेरा प्यार कहाँ चला गया, मेरा प्यार कहाँ खो गया, मेरा रिश्ता कहाँ चला गया, ये इंसान कहाँ चला गया, मुझे इतना दर्द देकर, मुझे इस हाल में छोड़कर ये इंसान आखिर कहाँ गया। तो उसी का इंतज़ार, उसी को महसूस करना, उसी को मिस करना, उसी की यादों में रहना कि ये इंसान जो है वापस लौट आए, ये इंसान जो है मुझे मेरे प्यार को समझ ले। तो देखिए फाइव ऑफ कप्स की एनर्जी और फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी बिल्कुल एक जैसी एनर्जी है गाइस, जहाँ पर आप मुझे बहुत ज़्यादा दर्द तकलीफ में नज़र आ रहे हो और किसी को बहुत बुरी तरीके से याद फरमाते हुए नजर आ रहे हो गाइस, ठीक है। सेवन ऑफ सोर्ड्स, अब ये है चीटिंग का दूसरा नाम, ठीक है। Seven of swords, three of swords के बाद देखिए सात तलवारें। अब ये एनर्जी बताती है कि ये जो आपको धोखा दिया गया है ये किसी अपने ने दिया है, जिस पर आपने बिल्कुल बहुत बुरी तरीके से आपने इस इंसान को ट्रस्ट किया था, बहुत बुरी तरीके से आपने इस इंसान पर भरोसा किया था, मतलब आंखें बंद करके ना आप इन पर भरोसा करते थे। ये जो भी आपका बहुत करीबी था गाइस, ठीक है। और आपने कभी सोचा नहीं था कि ये रिलेशनशिप में आकर इतने सारे झूठ बोल देगा, ये इंसान जो है मेरे पीठ पीछे ऐसी चीज़ें कर देगा, ये इंसान जो है मुझे तो लगता था कि ये इंसान मेरा अपना है, ये इंसान मुझे समझता है, ये इंसान मुझे कभी भी ज़िंदगी में अकेला नहीं करेगा, पर अपनों ने ही जो है आपको इतना धोखा, बुरी तरीके से आपको जो है डिस्ट्रॉय कर दिया है गाइज, और आप जो है इस सदमे से निकल नहीं पा रहे हो। और सेवन ऑफ सोर्ड्स ये भी दिख-, दिखाता है कि आपका जो रिश्ता है, जिस इंसान के साथ आपका रिश्ता है ना, उस इंसान के साथ आपके, आपका रिश्ता अब अभी जो है भरोसे की बुनियाद पर नहीं है, भरोसा तोड़ा है आपका। जो एक इंसान किसी पर ना, जब आके आपकी यहाँ पर फूल की एनर्जी आई थी, याद है, और मैंने आपसे क्या कहा था कि आपने कुछ तो यहाँ पर किसी के लिए जोखिम लिया है, रिस्क लिया है। और देखिए यहाँ पर वही रिस्क मुझे नजर आता है कि जिस पर आपने है ना इतना ज़्यादा, अ, अपना सारा कुछ कुर्बान कर दिया, और वही जो है उस रिस्क को समझ नहीं पाया कि आपने उनके लिए क्या सेक्रीफाइस किया है, और आपकी जो है रिश्ते की बुनियाद यहाँ पर जो है हिलाकर ये इंसान गया है, रिश्ते में जहर भरकर ये इंसान गया है। और जहर तो देखिए थ्री ऑफ सोर्ड से ही नजर आता है कि आपके दिल के अंदर अभी कितना जहर भरा हुआ है, कितना गुस्सा है, आप कितना ब्रोकन हार्ट फील करते हो कि जैसे दिल का, दिल के जो है चीथड़े उड़ा कर रख दिए हैं, दिल को तोड़ कर रख दिया है, दिल में बहुत पेन महसूस करते हो, एक अजीब सा, अजीब सा फीलिंग है आपके मन के अंदर में ना, जो आपको दर्द दे रहा है और आपको जो है इसका मरहम भी नहीं मिल रहा, और, और आप जो है लेट गो भी नहीं कर पा रहे हो, इस सिचुएशन से आप अपने आप को निकाल भी नहीं पा रहे हो। अब मून की एनर्जी आई है, ये साफ साफ बता रही है कि आपसे आपके रिश्ते पर जहर ही नहीं बल्कि आपके, आपको कभी वो सम्मान मिला ही नहीं है। जिस इंसान पर आपने भरोसा किया है उस इंसान से कभी भी आपको एक, एक वो वो कहते हैं ना गाइस कि <clears throat> एक कमिटमेंट कह लीजिए, है ना, वो भरोसा कह लीजिए कि मैं तुम्हारा साथ दूंगा हमेशा के लिए, मैं तुम्हें कभी नहीं छोड़ूंगा, तुम मेरे साथ हो, तुम मेरे प्रोटेक्शन में हो, है ना, तुम मेरे शेल्टर में हो, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुम्हारी देखभाल करूँगा। ऐसा जो चीज़ आपको, इस चीज़ की आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस थी, पर वही एक्सपेक्टेशंस आपके यहाँ पर पूरी नहीं हुई है। यानी कि आपको रिलेशनशिप में जो है ना ही कमिटमेंट मिला, ना ही आपको रिश्ता मिला, ना ही आपको साथ मिला, क्योंकि साथ देने वाला इंसान जो था वो घबरा गया, आपका साथ देने में घबरा गया और उल्टा इन्होंने क्या किया, आपके ही दिल को बिल्कुल तोड़ कर ये इंसान जो है आपको दर्द देकर आपको आज अकेला, बिल्कुल अकेला बना कर गया है। और आपको ये लग रहा है कि, है ना, कि मैंने ऐसा क्या कर दिया था, है ना, मैंने क्या बहुत बड़ा खजाना मांग लिया था, या मैंने इनका, इनकी ज़मीन जायदाद मांग ली थी, या मैंने इनसे इनकी सांसें मांग ली थी, या ज़िंदगी मांग ली थी, मैंने आखिर इनसे मांगा क्या था जो ये मुझे दे नहीं पाए। तो ये सारी चीज़ें आपको बहुत कचोट रही है, you know, कि मुझे वो क्यों नहीं मिला जिस पर मेरा हक था, क्योंकि मैंने इनके लिए अपनी ज़िंदगी कुर्बान की थी, मैंने इन पर भरोसा किया था और मेरा भरोसा इस इंसान ने बुरी तरीके से तोड़ा है। तो कमिटमेंट आपको नहीं मिला है। और कमिटमेंट आपको किस लिए नहीं मिला है? कमिटमेंट आपको डेफिनेटली रिलेशनशिप में ही नहीं मिला है गाइज। जिस इंसान के लिए आप देखिए अपने आप, आप में क्या काबिलियत थी और आपने अपने आप को कहाँ पर जो है बना कर रखा हुआ है, आप निकल ही नहीं पा रहे हो इस, इस, इस तकलीफ से, इस मायूसी से कि मुझ में कुछ है ही नहीं। अब आप अपनी, आप अपने आप को ही भूल चुके हो। सेल्फ लव करना तो दूर की बात है गाइज, है ना। उसी एनर्जीज में कि मेरे, मेरे को ये, मेरे साथ ये क्यों हो गया, ऊपर वाले ने मेरे साथ ऐसा क्यों कर दिया, इस इंसान ने मेरे साथ ऐसा क्यों कर दिया। तो इन्हीं चीज़ों में जो है आप दिन रात घुटन में मुझे जीते हुए नजर आए हो गाइज। देखिए यहाँ पर आया है सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड, ठीक है। अब ये एनर्जी देखिए, ये बता रहा है कि डेफिनेटली आप तो प्रेजेंट के बारे में सोच ही नहीं रहे गाइज। आज के बारे में आप नहीं सोच रहे, कल की तो दूर की बात है कि कल के बारे में क्या करना है, कहाँ जाना है, कौन सा काम करना है, फैमिली को कैसे सपोर्ट करना है, ज़िंदगी को आगे कैसे बढ़ाना है, नथिंग। आप तो जो है <coughs> you know एक ऐसी रुकी हुई घड़ी की तरह हो गई हो ना, जिसका कांटा जो है अटक गया है, ना आप आगे जा पा रहे हो ना आप पीछे जा पा रहे हो, आप बस, बस वही उन्हीं चीज़ों में अटके हुए हो जो आपके दिमाग पर जाकर सेट हो गया है। यानी कि आप अपने पास्ट लवर को या फिर पास्ट के कनेक्शन को, जिससे आप, जिसके साथ आपने एक बहुत अच्छा समय बिताया है, जिसके साथ आपने एक खूबसूरत रिश्ता बिताया है, उन चीज़ों को आप लेट गो ही नहीं कर पा रहे हो। और लेट गो वाली एनर्जी भी आपके यहाँ पर रीडिंग पर निकल कर आई थी यूनिवर्स की तरफ से। तो ये वही लेटिंग गो वाली एनर्जी है कि आप जो है अगर ऐसी एनर्जी में रहोगे गाइस तो आपकी ज़िंदगी तो राम भरोसे है, है ना। आप भूल नहीं पा रहे हो अपने उस प्यार को जिस प्यार में अभी आपको शिकस्त मिली है, जिस प्यार में अभी आपको धोखा मिल रहा है, जिस प्यार के साथ अभी आपका सेपरेशन चल रहा है। तो बहुत ज़्यादा उस, उस शख्स को याद करना, उस शख्स को ख्वाबों में ही सही प्यार करना, उस उस इंसान को आप भले ही टच ना कर पाओ, उस इंसान के बारे में आपको भला भले ही कुछ पता ना चले, जानकारी ना मिले, फिर भी ना आप अपने अपने ख्यालों में ही खुश हो रहे हो उस इंसान के साथ बिताए हुए पलों को सोच सोच कर, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा आपकी पास्ट वाली एनर्जी है और आपने प्रेजेंट और प्रेजेंट तो आपने जैसे जीना छोड़ ही दिया है गाइस, समझ लो इस बात को, क्योंकि ये होता है सबसे दर्दनाक एनर्जी। जब भी टैरोट में फाइव ऑफ कप्स आ जाए तो आप सोच लो कि आपकी ज़िंदगी में सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा है, उजाले की आपको कहीं पर जो है आपको नज़र ही नहीं आ रहा, क्योंकि आपने खुद को जो है इस एनर्जी में डाल रखा है। तो चलिए गाइस अब आपको बताते हैं कि टू ऑफ पेंटिकल्स जो यहाँ पर आया है ये आपके एनर्जी, वाओ हर्मिट, वाओ कूल। तो टू ऑफ पेंटिकल्स यहाँ पर आया है गाइस। अब टू ऑफ पेंटिकल्स क्या बता रहा है कि जो दो चीज़ दो चीज़ों के बीच में बटे हुए हो, ऐसा भी लगता है कि कुछ लोगों की ज़िंदगी में दो लोग हैं, ठीक है, देख लेना कलेक्टिव है, सभी के साथ मैच ना हो, आ, क्योंकि प्यार दो लोगों से एक साथ हो जाए ये पॉसिबल तो नहीं, पर ऐसा भी हो सकता है कि आपको आपकी ज़िंदगी में दो लोग हैं जिस पर जो है आप चुनाव करने में भी आपको मुश्किल हो रही है, फैसला लेने में डिफ़िकल्टीज हो रही है, या फिर ये ऐसा भी हो सकता है कि आप, आप जो है इस इंसान को और ख़ुद को लेकर जो है परेशानी में हो, है ना, इस इंसान के रिलेशनशिप को लेकर और आपको आपके रिलेशनशिप को लेकर आप कंफ्यूजन में हैं, इस इंसान के वापस आने की उम्मीद को लेकर आप कंफ्यूजन में हैं, अपने अपने दिल और दिमाग को लेकर आप कंफ्यूजन में हैं, डाउट्स डाउट में हो, आप फैसला नहीं ले पा रहे हो। तो कहीं ना कहीं जो है आपकी ज़िंदगी दो हिस्सों में बटी हुई मुझे नज़र आती है, आपका दिल दो हिस्सों में बटा हुआ मुझे नज़र आता है, आपका दिमाग भी जो है गाइस दो हिस्सों में बटा हुआ मुझे नज़र आता है। अब ये जो जो बंटवारा यहाँ पर हुआ है ना, वो किस चीज़ को लेकर हुआ है गाइस आप देख लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर निकला है कि आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो लाइफ में, आप कोई सही फैसला नहीं ले पा रहे हो, और जब भी आप फैसला लेते हो ना, आप फूल वाली फैसला लेते हो, है ना, कुछ नहीं सोचना है कि बस बस छलांग लगा देना है, गिरो या मरो कुछ नहीं फर्क पड़ता। तो इस तरीके से जो है थोड़े ढीठ स्वभाव के भी हो आप गाइज, है ना, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन आपका है। पर चलिए अब बात करते हैं कि आने वाले 24 आवर्स में आपको क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। सिर्फ एक्सपेक्टेशन की बात कर रही हूँ, ये मैं ये नहीं कह, क्योंकि ये कलेक्टिव है गाइज, ठीक है, तो यहाँ पर मैं ये नहीं कह, कह रही कि जो जो यहाँ पर निकल कर आया है ब्लेसिंग्स वो सभी को मिले, ठीक है। आपको अपनी एनर्जी समझ कर देख कर ही आपको फैसला लेना है, ज़रूरी भी नहीं कि सभी को 24 आवर्स के अंदर ही मिले, पर यहाँ क्योंकि मुझे ये मैं इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे हर्मिट भी नज़र आ गया है गाइज नीचे, ठीक है। तो कुछ लोगों को 24 आवर्स में, तो कुछ लोगों को कुछ वक्त भी लगेगा, ठीक है, क्योंकि हर्मिट भी मुझे नजर आया है और हर्मिट के खिलाफ जाने की कोशिश मैं नहीं करती गाइस। हर्मिट जो है खुद अपने आप में एक कछुआ कछुए वाली चाल होती है, आप जानते हो। तो guys <clears throat> what to expect in the next 24 hours, मैं आपको बता दूं आप में से कई लोगों को राहत मिलने वाली है इस टूटे हुए दिल से, इस दर्द से, ये जो जख्म आपको लगा है इस दर्द से जो है आपको मुक्ति मिलती हुई मुझे नजर आई है, क्योंकि दिल का मामला है, दिल पर चोट लगी है ये, और ये चोट इसलिए लगी है क्योंकि प्यार अभी आपके पास नहीं है, प्यार की कमी आपको महसूस होती है, और वही प्यार जो है नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में आप एक्सपेक्ट कर सकते हो।
गाइस कोई तो है जो कप लेकर आ रहा है, जो प्यार लेकर आ रहा है, जो फीलिंग्स लेकर आ रहा है, जो इमोशंस लेकर आ रहा है, कोई इंसान है जो आपसे प्यार करता है। अब आप कहोगे कि दीदी किंग ऑफ कप्स तो वापस, अ, प्यार सिर्फ अंदर बैठ बैठ कर प्यार करने की एनर्जी होती है, वो एक्सप्रेस नहीं करता, अंदर की फीलिंग अंदर ही रखता है। तो आप ध्यान से ज़रा नज़रें बड़ी बड़ी करके देखो कि किंग ऑफ कप्स के नीचे चैरिट का कार्ड आया है गाइज, और चैरिट बता रहा है कि ये इंसान जो अब तक आपकी, आपको अपनी भावनाएँ एक्सप्रेस नहीं कर रहा था, ये इंसान जो आपको दिल का दर्द देकर गया है, ये इंसान जो है अब आपको चैरिट का एक्शन भी दे रहा है, यानी कि ये इंसान अब बैठे हुए पैसिव एनर्जी से एक्टिव एनर्जी में चेंज हो रहा है। ये इंसान जो है आपकी तरफ कदम बढ़ा रहा है। बहुत सारे लोगों का यहाँ पर देखिए लॉन्ग डिस्टेंस भी हो सकता है चैरिट का एनर्जी, क्योंकि यहाँ पर जो है <clears throat> आपको मूवमेंट दिखाई दे रहा है, और जब भी मूवमेंट, अ, वाला या स्पीड वाला एक्शन आता है तो आपको सोचना है कि डिस्टेंस का मसला भी आप दोनों के बीच में हो सकता है। तो ये इंसान आपकी तरफ प्यार ऑफर लेकर आ रहा है, और सिर्फ प्यार नहीं ले रख-, लेकर आ रहा गाइज, ये इंसान आपको कमिटमेंट देने के लिए आ रहा है, ये इंसान आपका साथ देने के लिए आ रहा है, आपका साथ निभाने के लिए आ रहा है। और इस कमिटमेंट में क्या-क्या चीज़ें होंगी गाइज, सबसे पहले जस्टिस, जस्टिस यहाँ पर आपको मिल रहा है। 24 आवर्स में बहुत सारे लोगों को इस चीज़ का हर्जाना इस इंसान को आपको ना पे बैक करना होगा, यानी कि इस इंसान ने आपको इतना तकलीफ दिया है, इतना दर्द दिया है ना गाइज, इस इंसान को आकर अब आपको जस्टिस देना होगा, ठीक है, न्याय देना होगा, आपके साथ रिकॉन्सिलेशन करना होगा, माफ़ी इनको जो है आपके साथ मांगनी होगी, चाहे वो आकर आपको बताए या कॉल के ज़रिए बताए या मैसेज के ज़रिए बताए। अगर आप किसी के साथ जो है लीगल केसेस में अगर फंस गए हो, किसी ने आपके साथ जो है बेवजह दुश्मनी मोल ली है, बेवजह अगर आपको फंसाया है, तो आपको ध्यान देना है गाइस कि अब जो है फैसला आपकी तरफ आ रहा है। So justice will be served within the next 24 hours. न्याय मिलने वाला है, कई लोगों को रिलेशनशिप में न्याय मिल रहा है गाइस, रिकॉन्सिलेशन यहाँ पर होने वाला है। तो दूसरी एनर्जी मैं आपको बता दूं गाइस, <clears throat> आपका पास्ट का पोर्शन यहाँ पर बैक हो रहा है, ठीक है। सिक्स ऑफ कप्स हमेशा रिटर्न बैक का कार्ड होता है। वो इंसान जिसके साथ आपका एक लंबा चौड़ा इतिहास रहा है, जिस इंसान को आप ना इतना हार्ट ब्रेक होने के बाद भी दिल और दिमाग से निकाल नहीं पा रहे हो ना, वो इंसान कुछ ऑफर्स लेकर आ रहा है। भले ही ये फ्रेंडशिप का ऑफर क्यों ना हो, भले ही ये प्यार का ऑफर क्यों ना हो, इस इंसान से आपकी मुलाकात होती हुई नजर आई है नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में गाइज, ठीक है। एक मुलाकात तो बनती है गाइज नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में, ठीक है। और देखिए past person is back, history is back to write a new history, है ना। एक इंसान जो पिछले वक्त से आ रहा है और आकर जो है एक नया इतिहास रचने के लिए भी आ रहा है, ठीक है। तो शुरुआत कुछ किसी भी ढंग से करे, है ना, फ्रेंडशिप के ही ढंग से क्यों ना करे, पर ये इंसान वापस कुछ ना कुछ ऑफर्स लेकर आता हुआ नजर आया है गाइज। मैं आपको ये भी बता दूँ कि आने वाले नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में आप में से कई लोगों को मैरिज का प्रपोजल भी मिल रहा है। देखिए यहाँ पर, अ, फोर ऑफ वैंड्स और सिक्स ऑफ वैंड्स <clears throat> दोनों ही एनर्जी निकल कर आई है। ये दोनों ही एनर्जी बताती है एक तो सक्सेस का कार्ड होता है फोर ऑफ वैंड्स। हमेशा यू नो जो पिलर मैंने आपसे कहा था ना कि आपके प्यार का जो भरोसा है उसे तोड़ा गया है झूठ और फरेब से, वही पिलर जो यहाँ पर डगमगा गया था, यहाँ पर देखिए इस पिलर को फिर से मजबूत बनाता हुआ जो है एनर्जी निकल कर आया है, यानी कि इस भरोसे को फिर से बनाया जाएगा, ठीक है। विक्ट्री यहाँ पर हासिल हो रही है, सक्सेस यहाँ पर आपको रिलेशनशिप में मिल रही है। Hundred thousand, two thousand, five thousand percent ये रिलेशनशिप और मैरिज की ही एनर्जी होती है। तो अगर आपको लगता है कि रिश्ते में आप जीत नहीं पाए, आप फेल हो गए, आपको हरा दिया गया, कोई और जीत गया, किसी और को आपका प्यार मिल गया, कोई आपके प्यार को चुरा कर ले गया, किसी ने आपको धोखा दे दिया, किसी और की वजह से मेरा प्यार आज जो है गुमनाम हो गया है, तो आपको ध्यान देना है कि 24 आवर्स के अंदर में सक्सेस या फिर विक्ट्री आपको मिल सकती है। और सिर्फ सक्सेस और विक्ट्री नहीं है गाइज, यहाँ पर मुझे आप में से कई लोगों को मैरिज के लिए ऑफर्स आते हुए भी नजर आए हैं। सिक्स ऑफ वैंड्स मैरिज का कार्ड होता है, अरेंज मैरिज की एनर्जी भी होती है, सक्सेस की एनर्जी भी होती है गाइज, ठीक है। तो आप देखिए अगर आप कहीं से मैरिज के लिए, मैरिज के प्रपोजल के लिए अगर आप इंतज़ार कर रहे हो तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि मैरिज के ऑफर्स भी आपको नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में आ सकते हैं। अगर मैरिज का ऑफर नहीं आया है गाइस तो भी आपको ध्यान देना है कि एक इंसान है जो वापस आ रहा है, जो इस रिलेशनशिप में आपको ऑफर दे रहा है, चाहे वो कमिटमेंट का ऑफर हो, चाहे वो मैरिज को लेकर ऑफर हो, चाहे वो फ्रेंडशिप का ऑफर हो, कुछ ना कुछ रिलेशनशिप में आपको ऑफर मिलने वाला है और आपको जो है इस तन्हाई से, इस दर्द से आज़ादी मिलती हुई मुझे नजर आई है। अब यहाँ पर आया है सिक्स ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी जो बताती है जो आपने खोया है वही आपको बराबर मिलने वाला है, है ना। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स क्या होता है, इक्वल गिव एंड टेक की एनर्जी होती है, बराबरी प्यार, बराबरी का केयर, बराबरी का सम्मान, बराबरी का हर चीज़, है ना। यहाँ पर सिर्फ आई नहीं है, नॉट ओनली मी आई नहीं है, यहाँ पर वी वाली एनर्जी है, यानी कि हम हैं यहाँ पर, ठीक है। तो हम बनने के लिए कोई आ रहा है यहाँ पर आपकी ज़िंदगी में जो आपको कुछ देने वाला है, जो ये इंसान आपको पहले नहीं दे पाया था। तो बराबरी का कुछ ऑफर होता हुआ यहाँ पर आ, और आप जो है रिसीव करते हुए मुझे नजर आए होगा इस नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में, समझ रहे हो आप। सबसे इंपॉर्टेंट एनर्जी के बारे में बात करते हैं गाइज, जो यहाँ पर आया है हमारा स्टार का कार्ड। अब ये बता रहा है कि बहुत बड़े बहुत बड़े ईश्वर के भक्त हो आप। आप एक ऐसे इंसान हो ना जो मैनिफेस्टेशन में बिलीव करते हो, जो लॉ ऑफ अट्रैक्शन में बिलीव करते हो, जो ऊपर वाले पर भक्ति भाव में बिलीव करते हो, जो चर्च जाना पसंद करते हैं, मंदिर जाना पसंद करते हैं, मस्जिद जाना पसंद करते हैं, यानी कि ईश्वर पर आपका इतना ज़्यादा भरोसा है ना कि आपको पता है कि एक ना एक दिन आपका जो है ये भरोसा है वो बेकार नहीं जाएगा, ऊपर वाला आपको वो देगा जो आपने मांगा है, मन्नत जो आपने मांगी है वो आपकी पूरी होने वाली है। तो मैनिफेस्ट जिस चीज़ को लेकर आप कर रहे हो गाइस वो भी यहाँ पर पूरी होती हुई नजर आई है नेक्स्ट 24 आवर्स के अंदर में, समझ गए। तो मैं आपको एक सलाह ये दूंगी कि आपको जो है ये मैनिफेस्टेशन कंटिन्यू करनी है, ठीक है। आपको स्किप नहीं करना है, आपको रुकना नहीं है। ऊपर वाले को इतना मजबूर कर दो ना कि 24 घंटे में अगर ये चीज़ें आपको नहीं मिल रही तो अगले 48 घंटे में मिल जाए या अगले एक हफ्ते के अंदर मिल जाए, पर आपको ये मिलना ही है क्योंकि इस पर जो है आपका हक है गाइस, क्योंकि आपने बहुत कुछ खोया है, आपने खुद को खो दिया है इस इंसान के लिए और इस रिलेशनशिप के लिए। तो कलेक्टिव रीडिंग में ज़्यादा मैं ये नहीं कहूँगी गाइस, क्योंकि देखिए निकल कर इतने अच्छे कार्ड्स आए हैं ना गाइस, ये सारे कार्ड्स बता रहे हैं है ना कि आपको कुछ ना कुछ रिसीव होने वाला है, कुछ गुड न्यूज़, कुछ रिलेशनशिप को लेकर जो है प्रपोजल्स आपकी तरफ आने वाले हैं। पर ये भी एक सच्चाई है कि सारे के सारे आज की रीडिंग में इतने किस्मत वाले तो नहीं हैं, पर कुछ लोगों का जो है वो वक्त आया है कि ये मैनिफेस्टेशन, ये विशेष पूरी ऊपर वाला करने वाला है चौबीस घंटे के अंदर में, और ये चीज़ें पूरी होंगी। सभी को सारी ब्लेसिंग्स ना मिले पर कुछ ना कुछ ब्लेसिंग्स यहाँ पर मिलता हुआ मुझे नजर आया है गाइस, ठीक है। तो देखते हैं क्या होता है गाइस। पत्थर की लकीर समझकर general reading को मत देखो, personal reading भी कभी-कभी जो है मात खा जाती है गाइज, है ना। परफेक्शन कहीं पर भी नहीं होता है, और ऊपर से तो ये कलेक्टिव रीडिंग और साथ में general reading है, ठीक है। तो इनमें से अगर ज़रा सा भी आहट आपको मिल जाए, ज़रा सी भी छोटी सी भी चीज़ आपको अगर मिल जाए, तो आपको उसे ब्लेसिंग सोच कर लेना है और फ्यूचर के लिए जो है आपको पॉजिटिव होना है। और जि-, जितनी भी हिदायतें मैंने आपसे दी थी, जिस एनर्जी में आप हो उस एनर्जी से प्लीज़ अपने आप को निकालिए जब तक आप लेट गो नहीं करोगे। देखिए अगर आपने लेट गो नहीं किया, चौबीस घंटे अगर आप इन्हीं चीज़ों के ख्यालों में रहे, इन्हीं चीज़ों को सोचते रहे, दिमाग से निकाले नहीं ना, तो ये इंसान देखिए आधे रास्ते आकर वापस मुड़ जाएगा। ये भी मैं आपको बता रही हूँ। तभी ऊपर वाले ने आपसे कहा था कि मैनिफेस्ट अगर तुम कर रहे हो तो पहले लेट गो कर दो, भूल जाओ कि मैंने कुछ मांगा था, मैंने, मैंने कुछ चाहा था, मुझे किसी, मैंने बस, मैंने, मैंने मैनिफेस्ट करके मैंने भू-, मैं भूल चुकी हूँ उस चीज़ को। लेट गो करना है तभी जाकर जो है गाइस आपको ये एक्शन मिलेंगे। और अगर आप इसी फाइव ऑफ कप्स और सिक्स ऑफ कप्स के एनर्जी में रहे, रहे रहोगे, है ना, रहते ही चले जाओगे, तो आप उस इंसान को खु-, अपने आप से और दूर कर रहे हो, ज़्यादा ओवर थिंकिंग करके, ठीक है, नेगेटिव वाइब्रेशंस भेज रहे होते हो। तो आपको ऐसा नहीं करना है, सबसे पहले आपको लेट गो करना है और इस विश फुलफिलमेंट का आपको इंतजार करना है गाइस, ठीक है। तो इतना कहते हुए गाइस अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना है अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। I love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।